हाई फ्रेंज, विरल्टेक चैनल में आप सबका फिर से स्वागत है, आज फिर एक नाया प्रोड़क्ट अपने पास आया है, ये है फिलिप्स का आल इन वन ट्रिमर मल्टि ग्रूम सीरीज, ये है सीरीज 3000, जो पिछला वीडियो में मैंने आपको दिखाया था, वो था 1000, जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये थोड़ा सा कमदाम में है, और ये जो है, ये आपका फेस और हैर, ये दोनों को टागेट करके ये प्रोड़क्ट को बना गया है, और इसमें 8 टूल्स है, ये ओल इन वन ट्रिमर है, इसका 60 मिनिट तक आपको रन टाइम मिलेगा, और ये रैंजेबल एटेच्मेंट के साथ आता है, यानि कि आप इसका एटेच्मेंट को खोल के पानी में धो सकते हो, ये ट्रिमर वाटर प्रूफ नहीं है, दो साल की वर्लवाइड वारंटी के साथ ये आती है, और अगर आप इसको अंदर में जो कार्ट दिया गया है, जो म और इसमें नोज और ये ट्रिमर भी दिया गया है, ये जो ट्रिमर है, ये प्लास्टिक ट्रिमर है, जो इसके ब्लेड है, वो प्लास्टिक है, और उपर की जो ब्लेड है, आगे की जो पोश्चन में जो में ब्लेड है, वो स्टेनले स्टिल की है, जो इसके पहले वाली सीर दाम भी कम है, इसकी करीबन MRP है 3,000 रुपए, उसकी MRP था 4295, तो करीबन 1300 रुपए का जो फरक है, उसमें आपको attachments भी कम मिलते हैं, इसमें 8 attachments है, उसमें 13 है, मैं आपको इसकी unboxing video, comparison video बाद में दूँगा, चलिए, इसमें हम लोग concentrate करते हैं, तो यह है इसका box packing, यह भी वैस सही ही है, series 3000, self sharpening blades, इसकी जो blades है, वो अपने आप self sharpening होती है, यानि की सालों साल तक चलेगी, यह इसकी box packing है, और ऐसा इसका यह आता है, यह है main trimmer, इसमें एक उपर में एक plastic का blade दिया है, जिसमें आगे का portion जो blades होते है, sharp sharpening, वो stainless steel की है, एक nose trimmer है, तीन additional, आपको combs दिये गाए है, जो की 9 mm से लेके 16 mm है, stubble combs दिये गाए है, दोटों जो है 1 mm और 2 mm, और इसमें adjustable beard comb है, जो है 3 mm से लेके 7 mm, product की जो MRP है, वो है 32995 यानि की करीबन 3,000 रुपए, और यह जो model है, यह है Mg 3730 by 15, फिलिप्स का model है, और यहां पर जैसे लिखा गया है, impact resistant combs, rangeable attachments, यानि की attachments को आप निकाल के दो सकते हो, और up to 60 minutes run time, लेकिन यह charge करने में करीबन आपको 8 से 9 घंटे charge इसको करना पड़ेगा, चलिए इसके unboxing शुरू करते हैं, जैसे ही हम इसको खोलते हैं, इसमें पहली चीज जो आपको मिलती है, वो है यह carry pouch, बहुत ही अच्छी quality का pouch है, और इसमें एक नया style का locking system दिया गया है, zip lock style, यह देखिए, काफी अच्छी depth है, इसमें trimmer आपकी आसानी से अंदर में आ जाएगी, और नया style का zip lock है, change system नहीं है, zip lock style है, उसके बाद आपको मिलती है manual, एक आपकी warranty card, जिसमें की सारी detailing दी गई है, इसको आप एक बार पढ़ लीजे, तो better रहेगा, service center कहां कहां पे, कौनसे state में कहां कहां है, यह आपको descriptions में इसमें मिल जाएगी, और इसके साथ जो दूसरी चीज मिलती है, वो है, इसकी, फिलिप्स की एक catalog, जिसमें सब सीरीज के बारे में, उन्होंने description दिया है, और एक instruction manual भी है, कैसे blade को use करना है, कैसे आपको, कौनसी blade किसमें काम आएगी, कैसे आपको use करना है, with photo description, तो यह काफी helpful है, और आपको यह अच्छी तोर पे मदद करेगी, यह है primer का main photo, और इसके साथ जो आपको और एक product है, इसके साथ main मिलता है, यह आपका warranty card, अब यह जो scanner है, इसमें आपको scan करके, एक साल की extra warranty के लिए registered करना पड़ेगा, company के website में जाईएगा, अपना serial number डालिएगा, और आपका यह extra warranty अपने आप automatically registered हो जाएगी, यानि कि 2 plus 1, 3 years आपको warranty मिलेगी, चलिए, इसकी हम आपको दिखाते हैं, इसका trimmer, यह देखिए, यह trimmer का look देखिए, बहुती compact है, plastic make है, यहाँ पे एक on and off का button है, यह एक rubberized texture grip है, full plastic body है, यहाँ पे पूरी पीछे में आपको यह जैसे आप आवाद सुन पा रहे हो, एक textured grip plastic की की गई है, ताकि आपको hold करने में कोई problem ना हो, जो मैं आपको बता रहा था, यह जो main blade है, यह देखिए, यह completely plastic की है, और आगे की जो खाली blade है, वो ही stainless steel की है, और इसको भी आप ऐसे खोल सकते हो, और यह इसकी motor की जो head है, वो metal की है, इसको आप ऐसे ही वापस, इसको fit करो, वैसे ही click आवाज इसमें भी आती है, मैं आपको इसकी sound भी सुनाता हूँ, यह देखिए, ज्यादा sound नहीं है, okay है, sound कम ही बोला जाएगा, और size बहुत ही compact है, बहुत ही छोटा है, फिलिप्स की branding आपको इसमें मिलेगी, blades आप देख सकते हो, double edge sharpening blades है, जो आपने आप self sharpening करेगी, यहाँ पे company की पुरी details है, और यह made in Indonesia है, अगर आप इसको देख सको तो यह made in Indonesia है, यह China का product नहीं है, design भी काफी superior quality का design है, एक आपको chrome garnishing का, यहाँ पे बीच में एक design मिलता है, जिसके अंदर में switches integrate किये गए हैं, और अच्छा look है, यह हुगिया अपका trimmer, और इसके साथ जो attachments मिलते हैं, वो है यह nose attachment, एक अपका nose attachment मिलेगा, जो आप इसको खोल के इसके उपर fit कर सकते हो, जो मैंने पहले वीडियो में सब आपको बताया था, तो मैं आपको इसके attachments खाली दिखा देता हूँ, यह है nose attachments, आप देखिए, quality काफी अच्छी है, इसमें भी marking दी गई है, अब की तरफ मने इसको आपको ऐसे करके खोलना है, marking भी दी गई है, यह है nose attachments, उसके बाद आता है आपके hair के attachments, जो कि यह 9 mm और 12 mm, यह अगर आप देखो यह 9 mm है, यह 12 mm है, यह 2 hair attachments कोम दिये गए हैं, और इसके बाद मैं आपको, और एक attachments इसमें है, यह है, 16 mm, तो 3 attachments है, 9 mm, 12 mm और 16 mm, तो अगर मैं आपको दिखा हूँ, तो यह देखिए, तीन attachments है, यह 9, यह 12, और यह 16, यह 3 attachments इसके साथ आते हैं, तो चलिए, यह यहाँ पर मैं रख के आपको दिखाता हूँ, यह 3 attachments हो गए, यह आपको मैंने nose trimmer दिखा गया, यह nose trimmer वाला attachment, इसके बाद जो आपकी beard attachment आती है, वो है 1 mm और 2 mm, यह देखिए, 1 mm blade और 2 mm blade, यह दो beard की attachment आती है इसके साथ, तो यह भी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ रख के, उसके साथ जो एक, यह बहुत अच्छी चीज मेरे को लगी कि इस कम price के budget में भी इन्होंने वो attachment दिया है, जो की 7715 में भी दिया गया था, वो है यह, यह है आपका multiple adjustment वाला attachment, यह है adjustable beard comb, जिसमें 3 mm से लेके 7 mm तक आपको attachments मिलेगी, यह देखे 3 है, 4, 5, 6, 7, अब अब इधर पर ध्यान दीजे, मैं जैसे अगर level कम कर रहा हूं, तो यह blade नीचे जा रही है, देख सकते हैं, यह देखे 3, 4, 5, 6, 7, यह level जो है, यह gap देखिए, gap अपने आप कम हो रही है और बर रही है, तो ऐसे आप attachment इसको लगा सकते हो, अब यह attachment लगाना बहुत ही simple है, यह जो आपकी existing attachment है, यह अपकी main attachment हो गई, इसके साथ आपको खाली, यह ऐसे करके बस, यह देखिए, यह आपकी attachment हो गई, फिर आपको जहाँ पर इसका मन करें, जो attachment आपको करना हो, आप 3 mm, 4 mm, 5 mm, 6 mm, 7 mm तक इसको ले आ सकते हो, यह level उपर नीचे होती रहेगी, तो आपका adjust हो जाएगा, beard का attachment, यह अच् करने के लिए, just आपको, click system है, just आपको, यहाँ से आपको just push करना है, और जब आपको लगाना हो, यह जो lever है, वो इसमें डालिए, और just press, press करने से, एक click करके एक आवाज इसमें भी आती है, तो यह आपकी trimmer हो गई, और इसके साथ जो एक charging, charging adapter भी दिया गया है, यह है इसका charging adapter, हाँ, यह USB से charge नहीं होगा, यह जो trimmer है, इसके लिए एक अपना adapter company ने provide किया है, यह Philips की branding भी इसमें दी गई है, और यह जो है, यह आपको use करना है, और यह जो, इसकी जो output है, वो है, 2W, 240V में यह 2W consumption करेगा, तो यह है इसकी चीज, और यह आपकी इस तरीका से attach हो जाएगी, यह देखिए, यह देखिए, यह आप attach ऐसे कर सकते हो, चार्च के लिए, यह आपका 8-9 घंटे तक आपको चार्च करना पड़ेगा, तब जाकिए आपको एक घंटे का battery backup देगा, तो कैसा लगा आपको यह वीडियो, यह उन लोगों के लिए है, जो कम range में, within 3000 के अंदर में, एक अच्छी ट्रिमर, multi-use ट्रिमर, multi-purpose ट्रिमर लेना चाहते हैं, तो चलिए, आज के लिए इतना ही, और उमीद करता हूँ, के आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगे, तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल को, और यूँ ही साथ देते रहिए, चाहे जो भी हो, चलिए, अब यह वीडियो एंड करने का टाइम हो चुका है, इसके बाद मैं आपको एक कंपरिजन वीडियो भी लाऊंगा, जिसमें आपको इसके साथ मैं 7715 का कंपरिजन करके बताऊंगा, थैंक यू फॉर जॉइनिंग, बने रहिए, जुडे रहिए, थैंक यू